आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी शिवानंद जी महाराज, अध्याय चवालीस, पृष्ठ संख्या एक सौ बयालीस, बेलूर मठ, शनिवार चार मई उन्नीस सौ उनतीस। एक भक्त बालिका महापुरुष महाराज से मठ में मिलने आई हैं और उनसे अपने प्रश्न करती हैं। आइए अब उनके बीच हो रहे वार्तालाप को सुनते हैं। महापुरुष महाराज बालिका से आगे कहते हैं माता जी की जीवनी पड़ी है। वे इस युग की समग्र नारी जाति की आदर्श हैं। उनका जीवन अत्यंत अद्भुत है। नरदेह धारण कर साधारण गृहस्थ की वधु के समान वे रहती थी, किंतु वे साक्षात आद्याशक्ति जगत जननी थी। शास्त्रों में जो काली, दुर्गा, तारा, महाविद्या आदि दस महाविद्याओं का उल्लेख है माता जी उन्हीं दस महाविद्याओं में से एक थी। ठाकुर की युग धर्म संस्थापन रूप नरलीला को पूर्ण करने के लिए वे जगत में अवतीर्ण हुई थी। उनको साधारण मानव क्या समझ सकता है? अपने ईश्वरीय भाव को वे इतना छिपाकर रखती थी कि उनको समझने का कोई उपाय ही नहीं था। वे क्या थी यह तो एकमात्र ठाकुर ही जानते थे और स्वामी जी ने थोड़ा थोड़ा उनको समझा था। स्वामी जी ने पाश्चात्य देशों में जाने के पहले एकमात्र माता जी को ही अपना उद्देश्य बताया था और उनका आशीर्वाद लेकर समुद्र पार गए थे। माता जी ने भी जी खोलकर आशीर्वाद देते हुए कहा था, बेटा, तुम विश्व विजयी होकर लौटो, तुम्हारे मुख में सरस्वती बसे। हुआ भी वैसा ही। माता जी के आशीर्वाद से स्वामी जी विश्व विजयी हुए थे। वे तो कभी कभी ऐसा भी कहते थे कि माता जी तो ठाकुर से भी बड़ी हैं। इतनी अगाध श्रद्धा थी माता जी पर। ठाकुर ने भी कहा था, नौबत खाने में जो है वह यदि किसी कारण किसी से क्रुद्ध हो जाए तो उसकी रक्षा करना मेरे साध्य के बाहर है। जगत की समग्र स्त्री जाति को जगाने के लिए माता जी नरदेह धारण कर अवतरित हुई थी। देखो ना, माता जी के आने के बाद सभी देशों की नारी जाति के भीतर कैसी अद्भुत जागृति पैदा हो गई है। वे सब अब अपने जीवन को सर्वांग सुंदर बनाने और सभी विषयों में उन्नत होने के लिए कमर कसे हुए हैं। अभी हुआ ही क्या है? यह तो केवल प्रारंभ मात्र है। वैदिक और पौराणिक युग में जैसे गार्गी, मैत्रेयी, सीता, सावित्री आदि अद्भुत नारी चरित्र का विकास हुआ था, इस युग में भी स्त्रियों के लिए के भीतर आध्यात्मिकता, राजनीति, विज्ञान, शिल्पकला, साहित्य आदि सभी विषयों में अत्यंत आश्चर्यजनक जागृति हुई है तथा और आगे भी होगी। यह सब ईश्वरीय शक्ति का खेल है। साधारण मनुष्य इस सब का गूढ़ मर्म कुछ भी नहीं समझ सकता। ओम श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु।